एक तो ये एकता कपूर ने कौन सा भांग खा रखा है ना दोस्तों, ये मेरी समझ में नहीं आ रहा है। मैं ऐसा क्यों कह रही हूँ ये अभी आपको थोड़ी देर में समझ में आ जाएगा, पहले आप ये क्लिप देखो।
जैसे तैसे एक आध फिल्म चल रही है। हाँ नहीं तो छोड़ो, महीने भर बाद
बहुत लंबी पिक्चर थी भाई।
हाँ।
हेलो, मैं पूजा बोल रही हूँ।
पूजा, तुम इस बार ईद पे होगी ना?
हाँ, इस बार ईद पे पूजा होगी और पूजा में शामिल होंगे उसके पुजारी भी। अनु कपूर, परेश रावल, विजय राज, राजपाल यादव, असरानी साहब, मनोज जोशी, सीमा पावा, मनजोत सिंह, अभिषेक बनर्जी और
राधे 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 तेरे बिना कृष्णा तो लगे आधे आधे।
आ रही है dream girl 2 जो रिलीज़ हो रही है थिएटर्स में 29 जून 23 को। तो अब आते हैं टॉपिक पर। दोस्तों, जो ड्रीम गर्ल मूवी थी ना, उसमें ड्रामा था, उसमें कॉमेडी थी, उसमें स्टोरी भी थी, मतलब कुल मिलाकर एक अच्छी मूवी, एक मूवी को हिट करने के लिए जो भी चाहिए होता है सब कुछ था उसमें। लेकिन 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 dream girl 2 में आ रही है राखी सावंत की ननद, ओवर एक्टिंग की दुकान पांडे को।
मैं Ananya Pandey.
तौबा तौबा, थारा मूड खराब कर दिया।
मुझे समझ में नहीं आ रहा कि एक के बाद एक सुपर फ्लॉप मूवीज़ देने के बाद भी एकता कपूर ने आखिर ananya Pandey को अपनी मूवी में क्यों लिया। मतलब ananya Pandey ने एकता कपूर को ऐसा क्या दे दिया दोस्तों कि उसने उसको इस मूवी में रख लिया। <clears throat> नहीं, मैं कुछ बोल नहीं रही, आपकी मर्ज़ी, आप जो समझो। मुझे डर बस इस बात का है कि कहीं ये मूवी बॉयकॉट का शिकार ना हो जाए, जैसा कि आजकल बॉलीवुड में ट्रेंड चल रहा है मूवीज़ को बॉयकॉट करने का। अब चाहे वो nepotism के नाम पे हो या फिर धर्म की वजह से हो या फिर कोई और वजह हो, क्योंकि दोस्तों इस मूवी में एक से एक बड़े कलाकार भी हैं जिन्होंने काफ़ी मेहनत की है, अपना एक नाम बनाया है, एक मुकाम हासिल की है। कहीं इनकी मेहनत, इनका नाम इस मूवी की वजह से ख़राब ना हो जाए और ये मूवी भी कहीं बॉयकॉट वाले सेक्शन में ना चली जाए। दोस्तों आपका क्या कहना है इस मूवी के बारे में, मुझे ज़रूर बताना।